हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग CORRESPONDENCE WITH MEMBERS देखेंगे। इसमें हम लोग देखेंगे कि एक सेक्रेटरी शेयर होल्डर्स के साथ किस तरीके का पत्र व्यवहार करता है। शुरुआत में हम लोग देखने वाले हैं कि सेक्रेटरी जब शेयर्स इशू करता है तो उस शेयर सर्टिफिकेट के साथ कौन सा लेटर इनक्लोज करता है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो please subscribe the channel, share it with your friends and don't forget to comment about whether you like the video or no. तो लेट्स स्टार्ट। कंपनी का नाम, जो भी नाम हम लिखेंगे उसमें लिमिटेड वर्ड होना चाहिए, क्योंकि एक लिमिटेड कंपनी जो है वही शेयर्स इशू कर सकती है। अब आपको जो मन में आए वो नाम आप डाल दीजिए, बस उसके आगे लिमिटेड वर्ड डाल दीजिए। उसके नीचे हम लोग रजिस्टर्ड ऑफिस करके एक एड्रेस देंगे। ये एड्रेस भी आपके मन के अनुसार आप कुछ भी दे सकते हैं। उसके बाद सिटी और पिन कोड। इम्पॉर्टेंट जो है वो है सी I N number. अब सी I N का मतलब होता है कॉर्पोरेट आइडेंटिफिकेशन नंबर। ये 21 डिजिट का अल्फा न्यूमेरिकल कोड होता है जो हमें रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के यहाँ से मिलता है। लेफ्ट हैंड साइड को फ़ोन नंबर है, ये फ़ोन नंबर भी 8 डिजिट का ही रखिए आप। फैक्स नंबर को भी 8 डिजिट का रखिए। राइट हैंड साइड को वेबसाइट दिया हुआ है और उसके नीचे ईमेल। ईमेल के पास ध्यान दीजिए कि आप जो भी ईमेल में वर्ड्स यूज़ करेंगे वो सारे लोअर केस में होने चाहिए। इसका मतलब यहाँ पे कैपिटल अल्फ़ाबेट्स का यूज़ मत कीजिए। उसके बाद डेट। अभी हम लोग जिसको एड्रेस करने वाले हैं उसको यूजुअली मिस्टर या कुछ तो भी आप टाइटल से उसको डिनोट कीजिए। यहाँ पे हमने उसका एड्रेस लिखा हुआ है और सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है। Subject is ISSUE OF SHARES CERTIFICATE। Letter की शुरुआत करते हैं। शेयर्स इशू तब किए जाते हैं जब हमें उसका पहले से एप्लीकेशन आया होगा। तो जो एप्लीकेशन हमने रिसीव किया है उसके ऊपर जो रिक्वेस्ट एप्लीकेशन है उसके ऊपर जो नंबर है वो हमें यहाँ पे रेफरेंस के तौर पे यूज़ करना है। उसके बाद हमें ये कहना है कि ये शेयर सर्टिफिकेट हम आपको भेज रहे हैं। तो बट ऑब्वियस है हम उसे ऑर्डिनरी पोस्ट से तो नहीं भेजेंगे। शेयर सर्टिफिकेट को डिलीवरी करने के लिए हम उसे रजिस्टर्ड पोस्ट से भेजेंगे, तो हम उसका भी जिक्र यहाँ पे करेंगे। लेकिन एड्रेस देना भी ज़रूरी है अभी। तो कौन से एड्रेस पे भेजेंगे? वो एड्रेस जो हमारे रजिस्टर ऑफ मेंबर्स जो है उसमें जो एड्रेस उनका हमने रिकॉर्ड करके रखा हुआ है, हमें उस एड्रेस पे ये शेयर सर्टिफिकेट भेजना है। इन शॉर्ट, इस पैराग्राफ में हमने ये बताने की कोशिश की है कि उनके एप्लीकेशन का रेफरेंस नंबर क्या है और हम उसे शेयर सर्टिफिकेट किस मोड से भेज रहे हैं और किस पते पे भेज रहे हैं। तो एक बार पढ़ के देख लेते हैं। This is to inform you that as per the request application number 50, I am hereby authorized to issue you a share certificate. The said share certificate will be delivered to you within 15 days from the date of this letter by registered post to your registered address as mentioned in the register of members.
अब हमें ये भी बताना होगा कि शेयर सर्टिफिकेट के ऊपर लिखा क्या है। तो इसको चार कॉलम्स हमें इंपॉर्टेंट है। पहला है फोलियो नंबर। अब फोलियो नंबर क्या होता है? ये वो नंबर है जो शेयर सर्टिफिकेट के ऊपर लिखा रहता है, वहाँ पे फोलियो नंबर दिया रहता है। उसी के साथ शेयर सर्टिफिकेट नंबर, हर एक सर्टिफिकेट को एक नंबर दिया जाता है तो उसका नंबर, ये आपको जो मन में आए वो आप यहाँ पे फोलियो नंबर और शेयर सर्टिफिकेट नंबर के यहाँ पे लिख सकते हैं। आगे है डिस्टिंक्टिव नंबर। यहाँ पे याद रखिए कि आपने कितनी शेयर्स इशू किए उसी के हिसाब से ये नंबर आने चाहिए। अब यहाँ पे अगर हम देखते हैं कि टोटल नंबर ऑफ शेयर्स 100 दिया हुआ है, तो 100 का मतलब हम अगर डिस्टिंक्टिव नंबर 301 से शुरू करते हैं तो 400 तक। याद रखिए यहाँ पे 300 टू 400 मत लिखिए कि आपको माइनस करके लगेगा 100 आ रहा है, ऐसा नहीं है। 301 जो है ये फर्स्ट नंबर हो जाता है और 400 तक पूरा 100 काउंट हो जाता है। इसलिए इसका डिस्टिंक्टिव नंबर हमने कुछ भी आपको अगर देना है 201 टू 300 आप इस तरीके से भी दे सकते हैं, या फिर 301 टू 400, जो कुछ भी आपको देना है हम उस तरीके से दे सकते हैं। ये सीक्वेंस एक बार याद रख लीजिए। शेयर सर्टिफिकेट के ऊपर क्या-क्या होता है, तो F S D T, F S D T इसका मतलब folio number, share certificate number, distinctive number और टोटल नंबर ऑफ शेयर्स। ये चार्ट में आना थोड़ा ज़रूरी होता है। उसके बाद concluding line, it shall always be our endeavour to provide best of our services to you all the time. अब यहाँ पे सबसे इम्पॉर्टेंट है कि हम जब योर्स फेथफुली लिखते हैं तब कंपनी का नाम वापस वही आना चाहिए जो हमने ऊपर दिया हुआ है, और साइन करके नीचे एक नाम लिख देना है और नीचे आएगा कंपनी सेक्रेटरी जो डेजिग्नेशन है। याद रखिए ये लेटर लिखने की या शेयर्स अलॉटमेंट लेटर जो है ये इशू करने की जो जिम्मेदारी होती है वो सेक्रेटरी के ऊपर होती है, इसलिए इसका डेजिग्नेशन हमेशा सेक्रेटरी ही होना चाहिए। आप खुद की साइन यहाँ पे मत कीजिए क्योंकि यहाँ पे साइन नहीं करनी होती, आप सिर्फ साइन करके लिख दीजिए पर साइन मत कीजिए। होप आपको ये लेटर समझ में आया होगा। हम ऐसे ही अगले लेटर के साथ आपसे वापस मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।